Hello Guys, Today I will explain to you the difference between this and that and those and these सबस्ब लेज इस आन देस की बाट करते हैं कि this और dat में हमारे कया difference होता है Singular pronoun, singular pronoun होता है हमारे this and that singular pronoun से हमारे क्या निकल है? this निकल है और that निकल है singular pronoun से near, this हमारे use होता है near के लिए कोई भी चीज करीब हो, मुझसे near हो और किलोस हो अब किलोस कब होगी, जब कोई चीज मेरे से नेयर होगी तब वो मेरे से किलोस होगी कोई भी चीज मेरे से किलोस है यानि वो मेरे करीब है, मेरे नेयर है सही है, और हेयर पिर नाहक है cultured sir take a मतलब होता है dieta कोई भी कर चीज मेरे यहाँ है , मेरे नेर х सबका मतलब एक है तो उसके लिए हम qmd तब हम déjàद का harder than a सही है अब इसमें कुछ उस हूते है प्रोणाम और ऊध्यक्तिव जिनमें अमारे इस दोस धॉक्या है business but you get 15 थे सारि हज हम क्या हां या होता है कि जो ray घर दे कंए कर दें को हिए तु आदायों कि इस्टेय्व वगेरा ही इसारि कνα यह बनाउन के भारे में यह बालों किस तरह गया है, what kind of, किस तरह गया है बन्दा, यह सा tall, tall हुआ है, सही है, वो tall हुआ है, किस तरह गया है, tall है वो, tall क्या हो गया हमारा adjective, जो describe करता है, नाउन के बारे है, वो हमारा adjective होता है, इस पर parts of the future में वीडियो मना चुक हूँ, description पर link शो करता हूँ, देख लिएगा ज यह वो खुद बर्फ हो, यह वर्फ से पहले आएगा हमारा this and that, वर्फ से पहले हमारा this या that आएगा, किस में demonstrative pronoun है, किस तरह से, this is my grandmother house, यह मेरी grandmother का घर है, इस क्या हो गया हमारा वर्फ, अब वर्फ से पहले आना जरूरी है हमारा, क्या आना जरूरी है, this or that, यहां के आर my grandmother house, जरूरी है, तो यहां हमारा वर्फ से पहले क्या आएगा, this आगया, okay, यह तो सही हो गया, अब demonstrative adjective हमारा क्या बोलता है, comes before a noun, कोई भी चीज, noun से पहले आएगी, वो क्या हो गया हमारा, demonstrative adjective फिर वो तब जा कर, बनेगा, किस तरह से देख ले क्या है, this house is my grandmother house, इसमें grandmothers, यह house, मेरी gamer mother, mother का है, मेरी grand mother का ही, house, यहां क्या आगया, यहां पहले हो हाऊश आ गया, house क्या हो गया, noun होगया, अब noun से पहले आना जरूरी है, hour this, or dad, यहां नावन से पहले हमारा this आ रहा है, शही है, यह demonstrative adjective में इस तरह से बनते है, बन्सेi इस माइन कार यह मेरी गाड़ी है इस क्या ओग अउगा है इससे वहले हमारा आया रहा है क्याThis maig car व्लोंक्स तू माइन वो ार्लोंक्स कष्थी तो आपमें हाॉस के सामने कड़ा हूONEY अब देखते इस और दोज के डिफ्रेंसे और उसे बहले एक आप में आपको बजाए चलो सिग्यूलर में इस और दोज दिस और देख लिए और दोज दिस और दोज के रहेंगे रूल उमेशा वही रहंगे, pronoun में क्या थे? वर्ट से पहले आना चाहिए और अड्यक्रटिफ है ऑर नाउन से पहले आना चाहिए आथे और लुओस सहह है, अपना है। वर्प से पहले जाए या वर्प से पहले आए थे बूरब यह तमे in the case of demonstrative project adjective इसमें क्यों होना चाहिए था इसमें यह होना चाहिए था कि noun से पहले आना चाहिए था these और those shoes हो गया noun noun से पहले आ गिया These bikes हो गया noun noun से पहले आ गिया those these shoes are old these-those bikes are old, सही है वो bike पुरान ही है सही है यही कुछ concept है हमारे these यह इस और दोस्स के है This अच्छा दिस और दएड हम इसको के सब्सक्राइब करेंगे उसको ये ता सब कोही पता होगा singular के साथ हमेशा इस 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 माल करते है अपने पो अपने र को अब जोस के घृफॉर्स जो मैंने बता दिंठ आपको और इनके यूजस में पता दी है मैंने आपको उमीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो समझागे हो कि अगर समझाए तो इसमा लाइक करें कुछ समझ नाए तो मुझसे कमेंड करें मैं कमेंड में बताऊँगा आपको जो भी मसले हो और अमारे चैनल को सब्सक्राइब करें